AISECT college of technical education Baikunthpur के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। हमारे लेटेस्ट वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएँ।
गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, टैली की ऑनलाइन क्लास में आपका वेलकम है। आज की क्लास में हम लोग कंपनी को क्रिएट करना, टैली स्क्रीन के कंपोनेंट, टैली में कंपनी को कैसे डिलीट करते हैं, उस पर चेंजेस कैसे करते हैं, ये देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्लास। ये है आपका टैली सॉफ्टवेयर का विंडो, ठीक है, इस तरीके से दिखाई देता है। चलिए अब देख लेते हैं कि विंडो जो दिख रहा है हमको, डिस्प्ले हो रहा है, इस पे हम जो अलग-अलग प्रकार के बार हैं या फिर जो स्क्रीन में हमको शो हो रहा है उसे हम क्या-क्या कहते हैं, चलिए देख लेते हैं हम। तो देखिए ये रहा आपका स्क्रीन कंपोनेंट। स्क्रीन कंपोनेंट मतलब जो टैली की स्क्रीन है किस अलग-अलग टाइप के जो कंपोनेंट्स हैं उनके उनसे मिलकर बना हुआ है। देखिए जो यहाँ पे दिख रहा है हमको फर्स्ट बार, उसे हम टाइटल बार कहते हैं, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे हमारा टैली का टाइटल लिखा हुआ है। नेक्स्ट जो बार है वो उसे हम इंफॉर्मेशन पैनल कहते हैं, क्योंकि इधर पे सॉफ्टवेयर से जुड़ा हुआ इंफॉर्मेशन हमको देखने को मिलता है। जैसे ये टेली सॉल्यूशन है, इसका कौन सा वर्जन है, आप ऑनलाइन जो है नेट का वेबसाइट जो है इंटरनेट यहाँ से चला सकते हैं क्लिक कर कर। टेली गोल्ड मल्टी यूज़र, ठीक है, इस तरीके से यहाँ पे आपको इंफॉर्मेशन मिलती है अबाउट the software. Next जो बार है उसे हम हॉरिजॉन्टल बटन बार कहते हैं, ठीक है, और इधर पे जो आपको दिख रहा है इसे हम वर्टिकल बटन बार कहते हैं। दोनों ही बटन बार है। इधर जो बटनें होती हैं उसे हम कीबोर्ड के थ्रू और माउस के थ्रू दोनों से ही रन कर सकते हैं। इस प्रकार से इस, इसमें आपको कुछ रेड कलर के अल्फ़ाबेट्स दिख रहे हैं, है ना, इसे हम हॉट कीज़ बोलते हैं। आगे की वीडियोस में हम इसके बारे में देखेंगे कि कैसे काम करता है। नेक्स्ट जो है हमारा मेन वर्किंग विंडो, ठीक है, जिसे हम गेटवे ऑफ टैली भी कहते हैं। ये दो भागों में बटा होता है, ठीक है। पहला जो है वो है लेफ्ट पेन और दूसरा जो है वो राइट पेन। लेफ्ट पेन में आपको कंपनी से जुड़ा हुआ, कंपनी से जुड़ी हुई लिस्ट दिखाई देती है। इस पे आपको अलग-अलग कंपनी के नाम जो एक्टिव हैं और इस पे हमने कब लास्ट डेटा को एंटर किया था, डेट ऑफ लास्ट एंट्री, इस तरीके से दिखाई देता है। और यहाँ पे करेंट पीरियड और current date. Next right pane, right pane में हमको ठीक है, इस तरीके से आपको यहाँ पे राइट पेन दिखाई देता है। राइट पेन पे जो है हमारा मेन मेन्यूज़ होते हैं, यहाँ से ही हम ज़्यादातर फ़ंक्शंस को रन करते हैं। नेक्स्ट जो एरिया है वो हमारा कैलकुलेशन एरिया है। हम इतना ज़्यादा अकाउंटिंग का काम करते हैं, हमको ज़ाहिर सी बात है कैलकुलेशन की ज़रूरत होगी, तो यहाँ पे आपको अलग से कैलकुलेटर का उसको ओपन करके यूज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि यहाँ पे ऑलरेडी हमको कैलकुलेटर दिया गया है। ठीक है, नेक्स्ट और आखिरी बार जो आपको दिख रहा है उसे हम टास्क बार या स्टेटस बार भी कहते हैं। टास्क बार या स्टेटस बार में हमको कंपनी में जो हम किस मेन्यू के सब मेन्यू में इस तरीके से पाथ या डायरेक्शन दिखाई देता है। इधर पे आपको टैली का जो करेंट वर्जन है जो हम यूज़ कर रहे हैं, software release one nine English language में, और सिस्टम का करेंट डेट और टाइम इस तरीके से हमको शो होता है। तो ये था हमारा टैली स्क्रीन कंपोनेंट। चलिए अब देखते हैं कंपनी को कैसे क्रिएट करते हैं। चलिए हम कंपनी को क्रिएट करते हैं। कंपनी क्रिएट करने के लिए आपको इस तरीके से जब आप फर्स्ट टाइम सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करेंगे तो कुछ ऐसा विंडो दिखाई देगा। यहाँ से आप मेन जो मैंने बताया था लेफ्ट पेन में, राइट पेन में आपको कंपनी इन्फो करके दिखेगा, जिसका मतलब होता है कंपनी इन्फॉर्मेशन। यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हैं कंपनी, क्रिएट कम कर, कंपनी कर सकते हैं, बैकअप ले सकते हैं, रिस्टोर कर सकते हो, क्विट। क्विट का ऑप्शन जो है सभी में कॉमन रहता है। तो चलिए क्रिएट करते हैं। ठीक है, इस तरीके से आपको यहाँ पे कंपनी Creation का विंडो दिखाई देगा। फर्स्ट जो है इसमें ये है आपका डायरेक्टरी। डायरेक्टरी जहाँ पे आपके कंपनी का डेटा सेव होगा, आपके सिस्टम के सी ड्राइव पर टैली नाइन ओरिजिनल पे डेटा फोल्डर पे आपका डेटा सेव होगा। नेक्स्ट है नेम। इधर पे आपसे पूछ रहा है आपके बिजनेस का नेम या कंपनी या फर्म या ऑर्गेनाइजेशन का नेम। तो यहाँ हम लेते हैं, नाम डालते हैं जैसे गणेश ट्रेडर। ठीक है, ये हमारी कंपनी या जो हमारा बिजनेस है उसका, उसकी शॉप का नेम है। नेक्स्ट है मेलिंग नेम। मेलिंग नेम का मतलब ये होता है कि आप जो डेटा वगैरह ईमेल वगैरह करेंगे उस पर यही नाम शो होगा। अगला आता है एड्रेस, तो यहाँ हम एड्रेस डालते हैं। ठीक है, इस तरीके से मैंने एड्रेस डाला है N H fifteen Vijay Chowk. Enter. Next है स्टेचुटरी कंप्लायंसेस, यानी जो वैधानिक जो इंडिया हम यहाँ सेलेक्ट करेंगे। इसका मतलब ये होता है कि जिस देश को आप सेलेक्ट करेंगे उधर का करेंसी वगैरह उससे रिलेटेड जो ऑप्शंस होंगे वो इस पे रन होंगे। ठीक है, तो यहाँ पे हमारी कंपनी इंडिया में स्टैब्लिश है तो हम यहाँ पे इंडिया सेलेक्ट करेंगे। नेक्स्ट है स्टेट, इंडिया के किस स्टेट पे आपका बिज़नेस जो है स्टैब्लिश है। तो मैं यहाँ पे आपको साइड पे लिस्ट दिख रही होगी, लिस्ट ऑफ़ स्टेट्स, यहाँ से हम छत्तीसगढ़ को सेलेक्ट करेंगे। एंटर। Now pin code, ठीक है, इस तरीके से पिन कोड डालेंगे। टेलीफोन नंबर, कॉन्टैक्ट नंबर या मोबाइल नंबर आप इसमें डाल सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है ईमेल। यदि आपकी बिज़नेस का ईमेल आईडी है तो इसको आप डालेंगे, जैसे मैं डाल रही हूँ। ठीक है, नेक्स्ट है करेंसी सिंबल रुपीस ही रहेगा। अगला है मेंटेन। मेंटेन का मतलब है कि आप अपने टैली पे जो डेटा है वो किसके अकॉर्डिंग मेंटेन कर रहे हैं। यदि सिर्फ अकाउंट्स ओनली है, यानी सिर्फ अकाउंट से रिलेटेड ही आपके ट्रांजैक्शंस है, उसमें इन्वेंट्री नहीं है, तो अकाउंट्स ओनली सेलेक्ट करेंगे। अदरवाइज़ यदि आपकी कंपनी ऐसी है या बिजनेस ऐसा है जिसमें selling, purchasing, inventory, stock, goods वगैरह आता है, तो आप अकाउंट्स इन्वेंट्री सेलेक्ट कर सकते हैं। इधर पे मैं अभी अकाउंट्स ओनली को ही सेलेक्ट कर रही हूँ। नेक्स्ट है फाइनेंशियल ईयर फ्रॉम। आपका वित्तीय वर्ष हमारे देश में एक अप्रैल से इकतीस मार्च तक होता है, बारह महीने का, तो यहाँ एक अप्रैल में रहने दूंगी। नेक्स्ट है बुक्स बिगनिंग फ्रॉम, इसे आप चेंज भी कर, कर सकते हैं। यदि आप इसे एक जुलाई या एक अक्टूबर इस तरीके से चेंज करना चाहते हैं तो इसको चेंज कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे इसको चेंज नहीं कर रही हूँ। नेक्स्ट है टैली वॉल्ट पासवर्ड। देखिए टैली वॉल्ट पासवर्ड जो है एक तरीके का सिक्योरिटी सिस्टम है। ये क्या करता है, आपके कंपनी के जो डेटा है उसको इनक्रिप्ट कर देता है और जो टैली पे जो आपकी नॉर्मल इंफॉर्मेशन होती है उसको इन इनक्रिप्टेड इंफॉर्मेशन में चेंज कर देता है। ठीक है, तो यहाँ पे आप पासवर्ड का यूज़ कर सकते हैं, जैसे मैं यहाँ डाल रही हूँ। ठीक है, इसी तरीके से रिपीट। ठीक है, जैसे आप इसको एंटर प्रेस करेंगे तो आपकी जो कंपनी है कंपनी लिस्ट पर इस नाम से शो नहीं होगा, ये छुप जाएगा, यानी इनक्रिप्ट हो जाएगा। ठीक है, तो अभी मैं इसका यूज़ नहीं कर रही हूँ, आगे के वीडियो में हम इसको देखेंगे। ठीक है, नेक्स्ट है यूज सिक्योरिटी कंट्रोल। इसे भी आप कह सकते हैं एक तरीके से सिक्योरिटी कंट्रोल है, तो इसके लिए भी हम लोग अगले वीडियो में देखेंगे। नेक्स्ट है base currency information. Base currency information जिसमें आपका करेंसी से जुड़ा हुआ जानकारी लिखा होता है, ये पहले ही टैली के द्वारा इंफॉर्मेशन फिल फिल रहता है, ठीक है? आपको इसको ज़्यादा चेंजेस करने की ज़रूरत नहीं है। जैसे हमारे करेंसी सिंबल क्या है? रुपीस है, फॉर्मल नेम इंडियन रुपीस है, number of decimal places two, is symbol suffix to amount no, symbol for decimal portion को हम क्या कहेंगे? पैसा बोलेंगे। इस तरीके से show amount in millions no, फ़िलहाल हम मिलियंस पे हम नहीं कर रहे हैं काम तो नो रहने देंगे। Put a space between amount and symbol yes, decimal places for printing amount in words two, ठीक है? तो इसको हम चेंज नहीं करेंगे और अपनी कंपनी को सेव करेंगे। सेव करने के लिए यहाँ ये एक्सेप्ट पूछता है तो एक्सेप्ट यस। तो आप देखेंगे इस तरीके से हमारा जो कंपनी है इसमें क्रिएट हो गया है। लिस्ट ऑफ सेलेक्टेड कंपनी में गणेश ट्रेडर्स जो है अभी एक्टिव दिख रहा है। नो वाउचर्स एंटर्ड, अभी तक कोई वाउचर्स हमने ट्रांजेक्शन्स की एंट्री नहीं करी है, इसलिए यहाँ पे नो वाउचर एंटर्ड दिख रहा है। चलिए अब हम लोग देखते हैं यहाँ पे कंपनी में चेंजेस करना है ना, या मान लीजिए आपने डेटा डालते वक्त कुछ मिस्टेक कर दी, उसको सुधारने के लिए हम जाएँगे ऑल्ट एफ थ्री, ठीक है, इस तरीके से जाएँगे। नेक्स्ट है अल्टर गणेश ट्रेडर्स, मान लीजिए आपको यहाँ पे फ़ोन नंबर चेंज करना है, ठीक है, इस तरीके से मैंने चेंज किया और कंट्रोल ए से एक्सेप्ट करा दिया। तो आप देखेंगे वापस जाके तो ये नंबर मैंने चेंज कर दिया, ठीक है। इसी तरीके से आप डिलीट भी कर सकते हैं कंपनी को। डिलीट करने के लिए कैसे करेंगे, ऑल्ट डी प्रेस करेंगे, delete, yes, are you sure, यदि आप डिलीट करना चाहते हैं तो इस यस पे क्लिक करें, अदरवाइज नो पे, ठीक है। तो मैं भी इसको डिलीट नहीं कर रही हूँ, लेकिन इसका प्रोसीजर यही है, ठीक है। अब हम लोग बाहर आ जाते हैं। सेलेक्टेड कंपनी, सेलेक्ट कंपनी मतलब जो भी आपकी कंपनियां बनी एक से ज़्यादा जिस पे आपको काम करना है। जैसे यहाँ पे तीन कंपनियां बनी हुई है, Ganesh traders, Nayan private limited, Vijay enterprise, जिससे आप सेलेक्ट करना चाहते हैं उस पर कर्सर को ले आइए और सेलेक्ट करिए, ठीक है। इस तरीके से देखिए जो ब्लैक बोल्ड में दिख रहा है ये ही आपकी करंट में एक्टिव कंपनी है, बाकी जो गणेश ट्रेडर्स है वो जो है अभी एक्टिव नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट है शट, शट मतलब बंद करना, डिलीट करना नहीं, शट मतलब होता है बंद करना, तो हम इसको बंद कर देंगे। नयन एंटरप्राइजेस हमने बंद कर दी है, ये है गणेश ट्रेडर्स, ठीक है। इसी तरीके से क्रिएट कंपनी आपको मालूम चल गया। क्रिएट ग्रुप कंपनी जो है अभी फ़िलहाल एक्टिव नहीं है। ग्रुप करने कंपनी बनाने के लिए आपको यहाँ पे एक से ज़्यादा कंपनी रखनी पड़ेगी, ठीक है, तब ये क्रिएट ग्रुप कंपनी होगा, ठीक है। इस तरीके से हमने देखा कि कंपनी कैसे क्रिएट करते हैं, उस पर चेंजेस कैसे करते हैं, डिलीट कैसे करते हैं। तो आज की वीडियो में हमने ये सब देखा। आई होप आपको ये सारे टॉपिक क्लियर हो गए होंगे। नेक्स्ट के वीडियो में हम लोग ट्रांजैक्शंस की एंट्री करना सीखेंगे। So thank you for watching this video.